सिख तरम्दी हरकती भी ने अते गुर्बानी वास्ते हुने सब्सक्राइब करो गुर्बानी अक्खांड वानी अते नोटिफिकेशन्स वास्ते बेल नो रिंग करो कि अधिया चेडियन ते मैं बाज तड़ाऊं सवा लाख से एक लड़ाऊं तब गुरु गोविन सिंग नाम कहाऊं गुरू गोविन सेंग सक्कों के दस्वें गुरू योध्धा कवी नौ वर्ष की आईू में सिख्वों को मारधर्शन देकार अंतिम्शिक्ख गुरु बने रहे सिख धरम के पवित्र गुरु ग्रंत साहब को पूरा किया और खालसा मानी वहे गुरुजी दे खालसा वहे गुरुजी दी फते है ये नाम से मानवता को एक नया संदेश दिया खालसा पंद की रक्षा के लिए मुगलों और उनके सहयोगियों से लगभग 14 बार जिन्होंने लड़ाई लड़ी भक्ति और शक्ति के विहंगम संगम थे गुरु गुरु विन सिंग जी त्याग और तपस्या एक कवी के रूप में एक युद्धा के रूप में जिन्होंने मानवता को बहुत बड़ा संदेश दिया सिख पंथ को बहुत बड़ा संदेश दिया हमारे प्रधान मंत्री जी के नित्रत्यों में यह इस भारत सरकार का सौ भाग्य है। पिछले साड़े चार सालों में गुरु नानक देव जीजा साड़े 500 साला, गुरु गोविन सिंग जीजा साड़े 300 साला और नामधारी गुरु राम सिंग जी का 200 साला मनाने का सौभाग्य मानि परधान मंत्री जी के नित्रत्व में इस सरकार को मिला, जलियां वाला बाग का 100 साल भी हम इस वर्ष बनाने जा रहे हैं। देश के उन महापुर्षों को देश के उन वीरों को देश के उन संतों को जिनों ने बाहरत को मानवता को नया संदेश दिया उनके जन्तितियां फूर्णितियां मनाने का एक सिलसिला शुरू हुआ। सरदार पटेल से लेकर महात्मागान्धी से लेकर गुरु गोविनשה से लेकर गुरुण आनक देयकर यह सिलसिलाभ सतथत जारी है मैं गुर्धवाणा प्रबंध्रक कमिविटी के अध्यक श्रिगुविनष लोंगोवैजी श्री मञ्जीत सिंह जी के प्रेजरेंट वर्ड पंजाबी ओर्गनाजेशन, गुरुचरन सिंह गिल जी, प्रेज़ेट सिख संगत जी, मलकीत सिंह बाल जी, प्रेज़ेट महारास्था सिख असोशेशन, एचेस हंसनपाल जी, नाम्धारी दरबार जी, आत्मा सिंग लुभाना जी, एंटि सिक्स सुसाइटी, आर्पी सिंग जी सिक्क फोरम, चरण जीत सिंग अटवाल जी और हमारे से बीच में श्री बलबिंदर सिंग भुंडर छी, सीनियर वाइस प्रेजेंट अकाली दल भी है, श्री श्वेत मलिक जी और श्री तरलोचन जी सिंग जी स्परार्थना करूंगा, कि वे मानिय प्रथान मंत्री जी का सरोपा भेंट कर सम्मान करें. इस आउसर पर हमारे बीच में भारत के पूर प्रथान मंत्री, आधनी मनमोहन सिंग जी का भी मैं अभिनांदन करता हूं, पूर चीप ज़स्टिस, ज़स्टिस केहर साप का मैं अभिनांदन करता हूं, मंत्री मंडल में मेरे सहयोगी। आधनी हर्दी पुरी सिंग जी, दौक्टर हर्षवर्दन जी और स भी उपस्थिद जनों का मैं कुर्वे लेली सुल निहां सुल निहां कुर्वे लुदान लुदा कुर्वे लुदा लिए बालन निहां कर दो पर जो कि अब जर्वांदर यार्व मैं मान्यें प्रधान मंत्री जी से कि अग्रह करता हूं कि इस अवसर पर हमारा मार्ग दर्शन करें करें कि वाहे गुर्जी का खाल्सा कि वाहे गुर्जी के पते हैं कि देश के अलग-अलग कौने से यहां प्रधारे हुए आप सभी महानुभाओं का मैं स्वागत करता हूं आप सभी को पूरे देश को लोगडी की भी लख-लख बढ़ाई पिशेश तोर पर हमारे देश के अनदाता साथ्यों के लिए फसलों की कटाई का यह मौसम अनंत खुश्यों को लेकर के आएं कि मंगर काम ना करता हूं साथ्यों आज गुर्गोविंसी महाराज का प्रकाश परवर देश मना रहा है खाल सापंत के स्रजन हार मानवता के पालन हार भारती मुल्यों के लिए समर्पित गुर्गोविंसी जी को मैं स्रध्धा पुर्वग नमन करता हूं गुर्गोविंसी जी के प्रकाशोत से उपर पर आप सभी साथ्यों के साथ साथ देश और दुनिया भर में सिख पंत से जुड़े और भारतिय संस्क्रति के लिए समर्पित कि सभी जनों को मैं बहुत बहुत बढ़ाई देता हूं कि सात्यों पिछला वर्ष हमने गुर्गोविंसी महरात की कि 350 वी जन्मजेंती वर्ष के रुप में मनाया था कि सीख पंद के इस महर्तपुन अवसर को और यार्ग्यार बनाने के लिए केंद्र सरकार की तरफ से मुझे एक 350 रुपिय का स्मृति सिक्का देश्वास्यों को समर्पित गने का सौभागी मेरा है वैसे तो गुरु गोविंसी जी का सिक्का हम लोगों की दिलों पर सैंकड़ों सालों से चल रहा है और आगे भी कई सालों सो सालों तक चलने वाला है और इसलिए जिसका कृतित्व ए हमारे जीवन को चलाता रहा है हम लोगों को प्रेणा देता रहा है उसको सदेव याद रखेने का हम एक छोटा सा प्रयास कर रहे हैं यह उनके प्रती आदर वंस्रद्धा व्यक्त करना का एक छोटा सा प्रयास भर है और इसके लिए हम सभी एक संतोश की अनुभूति करते साथियो स्री गुर्गोविन सीजी की व्यक्तित्म में अनेक विधाओं का संगम था वो गुरू तो थे ही भक्त भी स्रेष्ट थे वो जितने अच्छे योध्वा थे उतने ही बहतरीन कभी और साहितिकार भी थे अन्याय के विरुद उनका जितना कडारूख था उतना ही शांती के लिए भी आगर था मानोता की रक्षा के लिए राष्ट की रक्षा के लिए धर्म की रक्षा के लिए उनके सर्वोच्च बलिजान से देश और धुनिया परिकी थे इन पुत्रन के कारण वार दियसुत चार चार मुए तो क्या हुआ जीवित कई हजार हजारों संतानों की रक्षा के लिए अपनी संतान को अपने वोश का ही बलिदान जिसने दे दिया रास की रक्षा के लिए धर्म की रक्षा के लिए त्याग और बलिदान का इससे बड़ा उधारन क्या हो सकता है साथियों वीर्ता के साथ उनकी जो धीरता थी धैरियता वो अधुद था वे संगर्स करते थे लेकिन त्याग की पराकाश्ठा अभुद पुरो थी वे समाज में बुराईयों के खिलाब लड़ते थे, उंच नीच का भाव, जातिवात का जैर, उसके खिलाब भी गुरु गोविन सीजी ने संगर्श किया, यही सारे मुल्या नए भारत के निर्माण की मूल में है, साथियों, गुरु जाब ने ज्ञान को केंदर में रखते हुए, गुरु ग्रंट साहिब के हर शब्द को जीवन मंत्र बाना, उन्होंने कहा था, कि अब गुरु ग्रंट साहब ही, उसका हर शब्द, उसका हर पन्ना, आने वाले युगों तक हमें प्रेणा देता रहेगा, भारत को जोड़ने का उनका प्रयास था, खाल्चा पन्त का अविकास, गुरु साहब के लंबे समय के गहन, चिंतन, मनर और अध्यन का प्रणाम था, विवेद, पुरान इवा मन्ने प्राचिन गर्म्तों के ज्याता थे, गुरु साहब को गुरु नानक देव से लेकर, मुगल शासन के दवरान सिक्मन से जूड़ी घटनाओं की व्यापक जानकरी उनको थी, देश समाज में घट रही हर घटना पर, उन्होंने अपने विचार रखे, साथियों, आप में से अनेग लोगों ने, श्री दसम गरंत साहब को पढ़ा होगा, भास्षा और साहित्य अबर जो पकड उनकी रही, वो अध्भूत है, जीमन के हर रस का व्याख्याम इस प्रकार से किया गया है कि सामाने से सामाने व्यक्ति को छू जाता है, अलंकार हो, पदशैली हो, छंद हो, प्रवा हो, मंत्र मुग्द करने वाला है, भारतिय भाशाओं को लेकर, उनकी जा साथियों, गुरु गोविन सीजी का काव्या, भारतिय संस्कृति के ताने बाने, हमारे जीवन दर्सन की सरल अभिवक्ति है, जैसा उनका व्यक्ति तो बहु आयामी था, वैसा ही उनका काव्य भी, अनेक और भिविद विश्यों को समाहित किये हुए है, साहित्य के कई जा उसकी महिवा को उजवल करती है, निकारती है, ऐसे में सांस्कृति को समरुद्द करना और उसका प्रचार पथार करना, हमें शांसे, दुनिया की सकति साली सब्यताओं की प्राख्षिकताओं में रहा है, यही कोशिश, बीते साड़े चार वरसों से हमारी सरकार कर रही है, भारत के पास जो सांस्कूरुतिक और ज्ञान की विरासत है उसको दुनिया के चप्पे चप्पे तक पहुँचाने का व्यापक प्रयास किया जा रहा है योग से लेकर आई वे तक अपनी प्रतिष्ठा को पुनः प्रस्थाफित करने में देश सफल हुआ है ये काम निरंतर जारी है साथियों वैश्वीक आरोग्या सम्रति और शांति को लेकर हमारे रुष्यों मनुष्यों और गुरुवों ने जो संदेश दिया उस संदेश से दुनिया लाभानमी थो इसका प्रयास किया जा रहा है गुर गोविन सी जी का 350 वा 50 प्रकास परवतों हमने मनाया ही अब गुर नानक देव जी की 550 वी जन्म जैनति के समारों की तैयारी अभी चल नहीं है यह हमारी सरकार का सवभाग है कि हमें इन दिनों 55 अवसरों पर जुड़ने का सवभाग विशेश तुम से मिला सरकार ने फैसला किया है कि प्रकासोत सव देश के सभी राज्यों और केंद्र सासी प्रदर्शों में तो मनाया जाएगा पूरे विश्व भर में हमारी एमबेसी में भी इस समाहरों का आयोजन होगा यहीं नहीं आप ये भी भली भाती जानते हैं कि अब केंद्र सरकार के अथक और अभुत्पुर्व प्रयास से करतारपूर कोरिडर बनने जा रहा है अब गुरु नानक के बताए मार्क पर चलने वाला हर भारतिया हर सिख दूर्वीन के बजाएं अपनी आखों से नारोबाल जा पाएगा और बीना भी जाके गुर्द्वारा दर्वार सहाब के दर्शन कर पाएगा अगस्त अगस्त नाइंटीन फोर्टी सेवन में जो चूप हो जी यह उसका प्राइस चीत है हमारे गुरु का सबसे महत्वपुन स्थल सिर्फ कुछी किलोमेटर से दूर था लेकिन उसे भी अपने साथ नहीं लिया गया यह कोरिडर उस नुक्सान को कम करने का एक प्रामा प्राणिक प्रयास है साथ यो गुरु गोविन सीजी हो या फूर नानक देव जी हमारे हर गुरु ने नयाय के साथ खड़े होने का सबक दिया है उनके बताये मार्क पर चलते हुए आज केंद्र सरकार 1984 में 1984 में सुरू हुए अन्याय के दौर को नयाय तक पहुंचाने में जुटी है दसकों तक माताओंने बहनोंने बेटे बेटियों ने जितने आसु वहा हैं उन्हें पहुंचने का काम उन्हें नयाय दिलाने का काम अब कानून करेगा साथ यो आज के इस पवित्र दीम गुरु गोविन सीजी महराज के दिखाए 11 सुत्रिय मार्क पर चलने का फिर से संक्रव लेने की जरूरत है आज जब भारत एक ससक्त रास्त के रूप में स्थापिध होने की रहाप्र चल पड़ा है तब भारत की भावना को और ससक्त करने की आवशक्ता है मुझे भी स्वास है कि हम सभी गुरुजी के बताए मार्श से नए भारत के अपने संक्रत को और मजबूत करेंगे एक बार फिर आप सभी को प्रकाश परवक्ती बधाई आपके लिए नया साल धेरों खुश्या लेकर के आएं इसी कामरा के साथ जो बोले सो निहाल साथ सी अकार धन्यवाद प्रधान बंत्री जी आपके नेत्रत्त में ये कृतक गिरास्ट अपने इन संतों महापुर्षों के जीवन संदेश को विश्व के कौने कौने में पहुँचा कर नई पीड़ी को नया संदेश मिले अगर सर है इस सिलसिला आगे जारी रहेगा गुरु गोविन संदेश की जीवन संदेश की जीओ तो शान से जीओ और मरो तो भी सम्मान से और शान से मरो गुरुन गोविन सिंग जी का ये संदेश और अपने महापुर्षों का ये सम्मान का सिलसिला आपके नेतरत तुमें जारी रहेगा आपके नेतरत तुमें भारत भारतीता और भारत के लोगों का सम्मान आज शिखर पर है पूरा विश्व अपिक्षा कर रहा है कि ये भारत विश्व गुरु बनकर विश्व का मार्क दर्शन करेगा धन्यवाद आप सभी उपस्ते चनों का धन्यवाद पीछे लॉन में चाई के लिए सभी आमंत्रित हैं झाले के लिए सभी आमंत्रित हैं सिक तरम दी हरकती विनी अते गुर्बानी वास्ते हुने सब्सक्राइब करो गुर्बानी अखांड वानी अते नोटिकेशन्स वास्ते बेल नो रिंक करो